पीसीएस परीक्षाओं से जुड़ी हर ज़रूरी जानकारी के लिए हमने शुरू किया है एक नया कार्यक्रम साइंस दिस वीक. ये कार्यक्रम हर रविवार दोपहर 12 बजे Drishti PCS चैनल पर प्रसारित होता है।
हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Drishti PCS के इस यूट्यूब चैनल में। मैं हूं सलमान। अपने इस एपिसोड की शुरुआत करने से पहले हमने पिछले एपिसोड में जो आप सभी से अभ्यास प्रश्न पूछा था उसको एक बार देख लेते हैं। बहुत से विद्यार्थियों ने उसका बिल्कुल सही जवाब दिया है और जिन विद्यार्थियों ने उसका सही जवाब नहीं दिया है तो उन्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हमारे इस एपिसोड को देखते रहें, हमारे इस प्रोग्राम को देखते रहें। तो आइए इस सेशन की शुरुआत करते हैं अब अपने अभ्यास प्रश्न के साथ। हमारा अभ्यास प्रश्न ये था, उदय सागर झील में किस नदी का जल प्रयोग में लाया जाता है? और ये जो प्रश्न हमने फ्रेम किया था, जो खबर आई थी उसको एक बार देखते हैं। खबर ये थी, राजस्थान हाई कोर्ट के एक आदेश ने उदयपुर राजघराने की साठ हजार करोड़ की प्रॉपर्टी पर चल रहे विवादों को फिर से सुर्खियों में ला दिया है। साठ हजार करोड़ की यहाँ पर बात की जा रही है। यह एक काफी बड़ा अमाउंट है और चूंकि यह राजघराने से संबंधित खबर थी तो यह अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण खबर हो जाती है, जिसको ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने यह प्रश्न फ्रेम किया था। तो इसके जो विकल्प थे, गोमती नदी, सोम नदी, जाखम नदी, आयद नदी, ये चार नदियां दी गई थी और पूछा है कि उदय सागर जो झील है इसमें किस नदी का जल प्रयोग में लाया जाता है। तो इसको एक बार मानचित्र पर देखते हैं। जैसा कि हम ये देख सकते हैं, ये जो उदयपुर जिला है राज्य का, वहां का ये मानचित्र है और यहाँ पर जो मुख्य झीलें हैं, एक झील ये रही, जैसा कि हम देख सकते हैं Udaisagar Lake, और इसी राज्य में अन्य झीलें भी हैं जो कि काफी महत्वपूर्ण है अपने आप में, जैसे कि फतेह सागर झील और पिछौला झील। ये झीलें भी अपने आप में महत्वपूर्ण है एग्जाम के मद्देनजर। तो यहाँ पर जैसा कि हम देख सकते हैं, यह एक नदी यहाँ से चली आ रही है उत्तर की तरफ से और ये कुछ इस तरह से प्रवाहित होते हुए ये आकर के यहाँ पर Udaisagar Lake में मिल जा रही है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं ये जो नदी दिख रही है ये कौन सी है, आहर, आहर रिवर, या इसी को हम आयद नदी भी कहते हैं। तो हमारा यहाँ से जो सही उत्तर हो जाएगा वो आयद नदी है। अपने इस एपिसोड की शुरुआत करते हैं। पिछले बीते हफ्ते में जो भी खबरें सुर्खियों में रही उनसे संबंधित क्या प्रश्न हमने बनाया है उनकी शुरुआत करते हैं।
तो पहली खबर ये रही, अजमेर जिले के किशनगढ़ में सौ साल पुरानी मूर्तियां हुई चोरी। तो अजमेर जिले में जो किशनगढ़ स्थान है, यहाँ पर बालाजी का बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है और उस मंदिर से सौ साल पुरानी मूर्तियां चोरी हो गई हैं और यह मूर्तियां काफ़ी महत्वपूर्ण है धार्मिक दृष्टि से और साथ ही साथ जो हमारी विरासत है, हमारी धरोहर है, ऐतिहासिक धरोहर है, उनको ध्यान में रखते हुए ये मूर्तियां अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती हैं। तो इससे संबंधित जो हमने प्रश्न फ्रेम किया है वो ये है, दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, डाई नदी का उद्गम अजमेर जिले की पहाड़ियों से होता है। अगला है, यह बनास नदी की सहायक नदी है। और पूछा गया है उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का जवाब देने के लिए हम एक बार मानचित्रों को देखते हैं। अगर मानचित्र की हम बात करते हैं तो जैसा कि यहाँ पर देखा दिख रहा है, ये अजमेर जिला रहा राज्य का, और अजमेर जिले में ही एक जगह है नसीराबाद और दूसरी है किशनगढ़। तो यही इन्हीं इलाकों के समीप से डाई नदी का उद्गम होता है और ये कुछ इस तरह से प्रवाहित होती है, आगे बढ़ जाती है। और यह बनास नदी में जहां पर बीसलपुर बांध है वहीं पर बनास नदी से ये मिल जाती है। तो यानी कि ये जो है बनास नदी की सहायक नदी है और साथ ही साथ ये जो अजमेर है, अजमेर में स्थित जो किशनगढ़ और नसीराबाद है, यहाँ पर जो पहाड़ी स्थित है उस पहाड़ी से इसका उद्गम होता है। तो यहाँ पर जो हमारा विकल्प है सी वाला, यानी कि एक और दो दोनों इसके सही उत्तर हो जाते हैं। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ और उससे संबंधित जो भी हमने प्रश्न आप सभी के लिए फ्रेम किया है उसको देख लेते हैं। राजसमंद जिले में गांधी दर्शन पार्क में मेवाड़ी शैली की छतरियां एवं आर्ट गैलरी होंगी आकर्षण का प्रमुख केंद्र। राजसमंद जिले में गांधी दर्शन पार्क का निर्माण किया जा रहा है और इस पार्क की जो सबसे बहुत ही महत्वपूर्ण खासियत होगी, जो राज्य का मेवाड़ी शैली है, यानी जो मेवाड़ वाला क्षेत्र है वो अपने आप में ही एक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण स्थान है, क्योंकि जो मेवाड़ वाला क्षेत्र है वहाँ पर ऐसे अनेक वीर सपूतों ने जन्म लिया है जिन्होंने अपनी मातृभूमि के लिए अपने प्राणों तक की आहुति दे दी है। तो यह जो पार्क बनाया जा रहा है वहाँ पर मेवाड़ी शैली की छतरियां और आर्ट गैलरी वहाँ पर प्रमुख आकर्षण केंद्र होंगी। और इससे संबंधित जो प्रश्न हम लोगों ने फ्रेम किया है वो ये है, निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी वन की आशा यानी होप ऑफ फॉरेस्ट के रूप में भी जानी जाती है? बनास नदी, लूनी नदी, खारी नदी, डाई नदी। होप ऑफ फॉरेस्ट यानी कि वन की आशा नदी बनास नदी को कहते हैं। एक बार इसको मानचित्र पर देखते हैं। अगर हम बनास नदी के उद्गम की बात करते हैं तो ये राजसमंद जिले में खामनौर की पहाड़ियों से उद्गमित होती है और ये आगे बढ़ते हुए राज्य के छह जिलों से गुजरती है।
कौन कौन से जिले हैं? पहला तो राजसमंद हो गया, भीलवाड़ा हो गया, अजमेर हो गया, टोंक, सवाई माधोपुर। तो यह कुछ इस तरह से आगे बढ़ती हुई निकल जाती है। और रामेश्वर के पास यानी सवाई माधोपुर जो राज्य का जिला है वहां पर एक स्थान है रामेश्वर, और वहीं पर यह चंबल नदी से मिल जाती है। और यहाँ पर यह ध्यान रखने वाली बात है कि जहां पर यह मिलती है यहाँ पर एक त्रिवेणी संगम बनाती है। साथियों, आप सभी को कमेंट सेक्शन में यह बताना है कि जहां पर बनास नदी चंबल नदी से मिलती है वहां पर कौन सी एक और नदी आकर के मिलती है। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ और उससे संबंधित जो भी प्रश्न है उसको देखते हैं। हमारी अगली खबर है, जयपुर की बेटी रूबल शेखावत ने जीता मुंबई में आयोजित फेमिना मिस इंडिया 2022 में फर्स्ट रनर अप का ताज। तो ये जो खबर है जयपुर से है। जयपुर की रूबल शेखावत ने मुंबई में आयोजित फेमिना मिस इंडिया 2022 में फर्स्ट रनर अप का खिताब जीता है, जिसकी वजह से इन्होंने पूरे जिले का नाम रोशन किया है। और इससे संबंधित हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। एक तरफ दिया हुआ है नवलखा झील, पांडुपोल जलप्रपात, जल महल झील, गैप सागर झील, और दूसरी तरफ उनके स्थान दिए हुए, यानी ये जो जलप्रपात या जो झीलें दी हुई हैं वो किन जिलों में स्थित हैं उनके नाम दिए हुए हैं। पहला है बूंदी, अलवर, बांसवाड़ा और जयपुर। और पूछा है उपर्युक्त में से कितने युग्म सुमेलित हैं। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं जो नौलखा झील है यह राजस्थान राज्य के बूंदी जिले में स्थित है, तो ये वाला युग्म बिल्कुल सुमेलित है। पांडुपोल जलप्रपात की अगर हम बात करते हैं तो यह राज्य के अलवर में स्थित है, यानी अलवर जो जिला है वहां पर पांडुपोल जलप्रपात स्थित है। जल महल झील की अगर हम बात करते हैं तो जल महल झील बांसवाड़ा में स्थित ना होकर के बल्कि डूंगरपुर जिले में स्थित है, तो यहां से ये वाला गलत हो जाता है। और गैप सागर झील की अगर हम बात करते हैं तो ये बिल्कुल सही है, ये जयपुर में स्थित है। तो इस तरह से हमारा जो सही उत्तर हो जाएगा ये सी वाला हो जाएगा, केवल तीन युग्म, यानी इसमें जो युग्म दिए हुए हैं उनमें से तीन युग्म सुमेलित है। तो आइए इन सारी जगहों को एक बार मानचित्रों पर देख लेते हैं। अगर बूंदी की हम बात करते हैं तो बूंदी ये रहा, अलवर की अगर हम बात करते हैं तो अलवर ये रहा, डूंगरपुर की अगर हम बात करते हैं ये रहा, और जयपुर की अगर हम बात करते हैं तो जयपुर की स्थिति कुछ ये रही। बढ़ते हैं आगे की तरफ।
जो हमारा अगला प्रश्न है उससे संबंधित जो खबर है वो ये है, सवाई माधोपुर में राजस्थान कौशल आजीविका विकास निगम के तत्वाधान में विश्व युवा कौशल दिवस का आयोजन करके प्रशिक्षणार्थियों को कौशल विकास के महत्व के बारे में किया गया जागरूक। तो यह अपने आप में एक महत्वपूर्ण खबर हो जाती है, क्योंकि ये विश्व युवा कौशल जो दिवस है इसमें युवाओं को उनके आने वाले भविष्य के बारे में जागरूक किया जाता है और न केवल उनके भविष्य के बारे में जागरूक किया जाता है बल्कि उनके कौशल विकास में भी महत्वपूर्ण योगदान दिया जाता है, यानी कि वो जो युवा हैं वो अपने कौशल को कैसे विकसित करें। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला है, मोरेल बांध दौसा सवाई माधोपुर सड़क मार्ग पर स्थित है। मोरेल बांध। अगला कथन है, यह लूनी नदी की सहायक मोरेल नदी पर निर्मित बांध है। यहाँ लूनी नदी की बात कर रहा है, ये दो कथन दिया हुआ है और पूछा जा रहा है उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है या सही है। केवल एक, केवल दो, एक और दो, दोनों उपर्युक्त में से कोई भी नहीं। तो इस प्रश्न का उत्तर देने के लिए एक बार मानचित्र को देखते हैं कि इसका सही उत्तर क्या होगा। जैसा कि हम ये इस मानचित्र में साफ देख सकते हैं कि ये जो मोरेल बांध यहाँ पर दिखाई दे रहा है ये दौसा जिला रहा राज्य का और ये सवाई माधोपुर जिला रहा। तो यहाँ से ये जो मार्ग दिख रहा है, सड़क मार्ग, ये कुछ इस तरह से है। तो इसके मध्य में स्थित है, यानी दौसा और सवाई माधोपुर के बीच में यह स्थित है। तो यहाँ से जो पहला कथन है, मोरेल बांध सवाई दौसा सवाई माधोपुर सड़क मार्ग पर स्थित है, तो ये सही हो जाता है। यह लूनी नदी की सहायक मोरेल नदी पर निर्मित बांध है, तो इसको भी एक बार देख लेते हैं। जैसा कि हम लोग ये देख सकते हैं कि यहाँ से ये एक नदी बह रही है और ये जो नदी है ये लूनी नदी ना होकर के बल्कि बनास नदी है जो आगे जाकर चंबल नदी में मिल जाती। तो ये वाली जो नदी है ये बनास नदी है। तो इस तरह से हमारा जो दूसरा कथन है ये गलत हो जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ए वाला, यानी केवल एक। चलते हैं अगली खबर की तरफ। हमारी अगली खबर है, पाली में आज़ादी का अमृत महोत्सव अभियान के तहत किसानों को जागरूक करने के लिए प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना रथ को रवाना किया गया। जैसा कि आप सभी को पता है साथियों कि इस वर्ष हम आज़ादी के पचहत्तरवीं वर्षगांठ मना रहे हैं, जिसे आज़ादी के अमृत महोत्सव के रूप में पूरे देश में मनाया जा रहा है। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जो है किसानों के लिए इसकी महत्ता और किसानों को इसके बारे में जागरूक करने के लिए एक रथ को रवाना किया गया है, जिससे कि जो किसान है राज्य में इस बीमा योजना का अधिक से अधिक लाभ ले सके। तो इससे संबंधित हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। जवाई नदी का उद्गम उदयपुर जिले में अरावली पर्वतमाला के पास से हुआ है। यह पाली और जालौर जिलों में बहती है। पूछा गया है उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है या सही है, केवल एक, केवल दो, एक और दो, दोनों, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो बात हो रही है जवाई नदी की बात हो रही है और हमें यह बताना है कि जो दो, दो कथन दिए हुए हैं इनमें से कौन सा सही है। तो इसको एक बार मानचित्र पर देखते हैं। अगर अगर जवाई नदी की अगर हम बात करते हैं तो जवाई नदी राज्य के उदयपुर जिले से उद्गमित होती है। यहाँ पर जो अरावली पर्वतमाला है इसी जिले से होकर के गुजरती है। कुछ ये इसकी स्थिति ये इस तरह से है। ये जो पूरा पोर्शन आपको दिख रहा है ये अरावली वाला क्षेत्र है, अरावली पर्वतमाला का क्षेत्र है। तो अरावली पर्वतमाला का जो पश्चिमी क्षेत्र है, पश्चिमी जो भाग है, वहां से ये उद्गमित होती है और फिर ये पश्चिम की तरफ, उत्तर पश्चिम की तरफ आगे बढ़ती है और आगे जाकर के ये सुकड़ी नदी से मिल जाती है, जो आगे जाकर के लूनी नदी में मिल जाती है। और अगर इसको हम बात करते हैं कि यह किन जिलों से बह करके जाती है, तो जैसा कि यहाँ पे स्पष्ट है ये जालौर में, और यहाँ पे ये वाला जो पोर्शन आप देख रहे हैं ये पाली जिला है, राज्य का पाली जिला। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा सी वाला हो जाएगा, एक और दो दो दोनों, यानी यह पाली और जालौर जिलों में बहती है, साथ ही साथ उदयपुर जिले में अरावली पर्वतमाला के पास से उद्गमित होती है। जो हमारी अगली खबर है वो ये है, कोटा में बनेगा पहला आयुर्वेद कॉलेज, छह करोड़ रुपए की मिली वित्तीय स्वीकृति। राज्य के जो कोटा जिला है वहां पर राज्य का पहला आयुर्वेद कॉलेज खोला जा रहा है और इसकी स्वीकृति सरकार से मिल गई है, जिसके लिए छह करोड़ रुपए का बजट भी आवंटित किया जा चुका है। तो इससे संबंधित हमारा जो प्रश्न है वो ये है, चंबल नदी पर स्थित बांधों का उसके मुहाने से उद्गम की ओर बढ़ते हुए सही क्रम है। जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर, गांधी सागर। तो ये तीन बांधों की स्थिति को दिया हुआ है और इनको अलग-अलग तरीकों से व्यवस्थित कर दिया है, चार विकल्पों में इनको बांट दिया है और पूछा जा रहा है मुहाने से उद्गम की ओर। तो आइए इसको एक बार मानचित्र पर देखते हैं और फिर इसका सही उत्तर क्या होगा इसको देखेंगे। अगर बात करें किसी नदी की, मान लीजिए कोई नदी है, ये ए नदी है जिसका उद्गम यहां से हो रही है, यानी ये प्रारंभ हो रही है।
प्रारंभ स्थान है और ये कुछ जा करके आगे मान लीजिए ये ये कोई सागर है, बड़ा सागर है, मान लीजिए अरब सागर है या बंगाल की खाड़ी है, तो ये वाला जो पोर्शन होगा इसका, ये जो स्थान होगा ये इसका मुहाना होगा। तो जो प्रश्न पूछा जा रहा है मुहाने से उद्गम की तरफ, यानी हमें मुहाने से उद्गम स्थान की तरफ आना है। तो जो सबसे करीब होगा मुहाने के पास बांध वो सबसे पहले होगा और जो सबसे दूर होगा मुहाने से वो सबसे अंतिम बांध होगा। तो आइए इसको देखते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि जो चंबल नदी है वो मध्य प्रदेश राज्य के जानापाव पहाड़ियों से निकलती है। जो जानापाव पहाड़ी है वो इंदौर जिले में एक महू नामक स्थान है, वहां पर स्थित है। वहीं से चंबल नदी का उद्गम होता है और वो उत्तर की तरफ प्रवाहित होती है, फिर राजस्थान राज्य में प्रवेश करती है। तो अगर हम इसकी स्थिति को देखते हैं, कुछ ये इस तरह से यहाँ से आ रही है और यहाँ पर जैसे कि हम देख सकते हैं ये नीमच रहा, मध्य प्रदेश राज्य का ये जिला रहा। और इसके अगर हम उत्तर की तरफ चलते हैं, यानी उद्गम से इसके मुहाने की तरफ आगे बढ़ते हैं, तो हमें रावत भाटा एक स्थान है राजस्थान में, जहां पर राणा प्रताप सागर बांध बना हुआ है। और इसके आगे भी अगर हम बढ़ते हैं, इसके उत्तर की तरफ हम बढ़ते हैं, यानी कोटा जिले में जब हम पहुंच जाते हैं तो वहां पर जवाहर सागर बांध निर्मित है। तो ये जवाहर सागर बांध है। तो जो प्रश्न में विकल्प दिए गए हैं उनमें इन्हीं तीनों बांधों का जिक्र किया गया है। तो ये इसका उद्गम वाला स्थान हो जाएगा अगर हम बात करें तो मध्य प्रदेश का, और ये इसका मुहाना वाला, ये आगे बढ़ करके उत्तर प्रदेश में इटावा के पास यमुना नदी में मिल जाती है चंबल नदी। तो सबसे पहले जवाहर सागर बांध हो जाएगा, उसके बाद राणा प्रताप सागर बांध और सबसे अंतिम में गांधी सागर बांध हो जाएगा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर सबसे पहले अगर हम देखें तो जवाहर सागर, जवाहर सागर ये रहा, जवाहर सागर, तो ये बी और सी तो वैसे ही चले गए। जवाहर सागर के बाद राणा प्रताप सागर, राणा प्रताप सागर और सबसे अंतिम में गांधी सागर। तो गांधी ये वाला जो हमारा ए वाला हो जाएगा, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे की तरफ और देखते हैं अगली खबर क्या है। राज्य सरकार द्वारा संचालित हेल्दी लीवर कैंपेन के तहत डूंगरपुर में हेल्दी लीवर डिजिटल जागरूकता अभियान तो राज्य की बात कर रहा है तो जो राजस्थान राज्य है वहां पर हेल्दी लीवर कैंपेन चलाया जा रहा है, जिससे जो लोग हैं उनमें उनके स्वास्थ्य को लेकर के जागरूकता पैदा हो और जो लीवर संबंधित बीमारियां हो रही हैं उससे वो अपने आप को बचा सकें। तो इससे संबंधित हमारा जो प्रश्न है वो ये है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट का उपयोग करके सही उत्तर चुनिए। एक तरफ नदियां दी हुई हैं यानी सहायक नदियां, दूसरी तरफ नदी, यानी ये जो नदियां दी हुई हैं ये इन नदियों में से किसी एक की सहायक नदी हो सकती है। तो हमें बताना है कि ये जो सूची एक है और सूची दो है इनमें से कौन सी सुमेलित है। एक तरफ दिया हुआ है मेनाल नदी, सुकड़ी नदी, जाखम नदी, सीप नदी, और दूसरी तरफ दिया हुआ है चंबल नदी, माही नदी, लूनी नदी, बनास नदी। तो मेनाल नदी की अगर हम बात करते हैं तो मेनाल जो है ये बनास की सहायक नदी है, और सुकड़ी की अगर हम बात करते हैं तो ये लूनी की सहायक नदी है। जाखम नदी की अगर हम बात करते हैं तो ये माही नदी की सहायक नदी है, और सीप नदी की बात करें तो ये चंबल नदी की सहायक नदी है। तो इस तरह से हमारा जो सही इसका उत्तर हो जाएगा मेनाल नदी, यानी ए का चौथा, चौथा यहीं से शुरू हो रहा है डी वाला, और सुकड़ी यानी कि बी का तीसरा, सी का दूसरा और डी का पहला, यानी जो डी वाला होगा हमारा इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। लेकिन इसको एक बार मानचित्र पर देख लेते हैं। ये मेनाल नदी रही कुछ स्थिति। मेनाल नदी को अगर हम ये देखते हैं तो ये भीलवाड़ा में ये बनास नदी से मिलती है। बनास नदी जो है राजसमंद जिले में खामनौर की पहाड़ियों से उद्गमित होती है, और जहां पर मेनाल नदी बनास नदी से मिलती है यहीं पर बेड़च नदी आकर के इससे मिल जाती है, यानी यहाँ पर एक त्रिवेणी संगम का निर्माण होता है। इसके बाद जो हमारी अगली नदी है सुकड़ी नदी, ये लूनी की सहायक नदी है। अगर इसको देख लें हम तो ये रही सुकड़ी नदी जो अरावली के पश्चिमी छोर से निकलती है और लूनी में जाकर के ये लूनी नदी की स्थिति रही, ये लूनी नदी में जाकर के मिल जाती है। अगली है जाखम नदी, ये माही नदी की सहायक नदी है। माही नदी की अगर हम बात करते हैं तो माही नदी का जो उद्गम है वो मध्य प्रदेश में धार जिले से होता है और ये राजस्थान में दक्षिण की ओर से प्रवेश करती है और दक्षिण की ओर से ही निकल जाती है। और इसकी सबसे महत्वपूर्ण खासियत यह है कि जो कर्क रेखा है इससे होकर के गुजरती है। इसके अलावा ये राजस्थान राज्य में उल्टे यू आकार की आकृति का निर्माण करती है। जैसा कि हम ये सब यहाँ से देख सकते हैं कि ये कुछ इस तरह से ये बह रही है माही नदी और ये इस तरह से राज्य से निकल भी जाती है। तो जाखम नदी की अगर हम बात करते हैं तो ये जाखम नदी इससे आकर के कुछ ये इस तरह से बेणेश्वर के पास मिल जाती है। तो इसका जो सही उत्तर था हमारा, यानी जाखम नदी की जो है माही नदी की सहायक नदी है। और सीप नदी की अगर हम बात करते हैं तो ये चंबल नदी की सहायक नदी। सीप नदी की अगर स्थिति ये देखिए, ये रही, ये रामेश्वर यानी जो राज्य का सवाई माधोपुर जिला है वहां पर आकर के चंबल नदी से मिल जाती है और यहीं पर बनास नदी भी इससे आकर के मिलती है। तो चलते हैं अगली खबर की तरफ। साथियों, जो हमारी अगली खबर है और उससे जो संबंधित हमारा प्रश्न है वो आप सभी लोगों के लिए है। इसका उत्तर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा, जिससे आप लोग अपने आप को आकलित कर सके, अपने आप को ट्रैक कर सके कि अभी जो आगामी परीक्षा होने वाली है उसमें आपकी कहाँ तक तैयारी हो चुकी है और अभी उसमें कितनी और धार देनी है, कितनी और मेहनत करनी है कि सफलता आपको प्राप्त हो सके। तो जो खबर है वो ये है, धौलपुर शहर में अस्थायी फल मंडी में आग लगने से डेढ़ घंटे में पूरा बाजार जलकर खाक हुआ। और इससे संबंधित प्रश्न ये है, चंबल एवं बनास नदियों के मध्य निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र स्थित है? शेखावटी बेसिन, विंध्यन कगार भूमि, अरावली पर्वतीय क्षेत्र और सबसे अंतिम है पूर्वी मैदान। हमें उम्मीद है कि हमारे इस एपिसोड से जरूर कुछ ना कुछ आप लोग लेकर जा रहे होंगे, जरूर कुछ ना कुछ सीख कर जा रहे होंगे। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में कुछ नई खबरों के साथ, कुछ नए सवालों के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। शुक्रिया।